जय गौ माता की, जय भारत माता की। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि माँ भगवती कृपा से आप लोग बहुत अच्छे होंगे और माँ भगवती कृपा आप लोगों पर सदैव बनी रहे। मैं अंशुमन शर्मा आप सबका आपके अपने चैनल ज्योतिष साधना केंद्र में स्वागत करता हूं और आज एक बड़े इंटरेस्टिंग विषय को लेकर आप लोगों के समक्ष आने का माँ भगवती का आदेश रहा है। आदेश क्या है, विषय क्या है दोस्तों? विषय है Shivling को लेकर। Shivling घर में रखना चाहिए या नहीं रखना चाहिए, रखना चाहिए तो किस धातु का रखना चाहिए और कितने बड़े आकार में रखना चाहिए, ये बड़ा ही संशय का विषय रहता है। बहुत से सवाल आते हैं, उनके जवाब भी दिए जाते हैं। तो आज वीडियो के माध्यम से जानकारी आप सब तक पहुंचाने का हमारा लक्ष्य है। विषय पर आगे बढ़ने से पहले आप सबसे एक छोटा सा निवेदन, आप यदि इस वीडियो को सोशल मीडिया के किसी भी माध्यम से किसी भी प्लेटफॉर्म पर आप देख रहे हैं तो पूरी वीडियो आपको आपके अपने चैनल ज्योतिष साधना केंद्र यूट्यूब पर प्राप्त होगी। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और पुरानों के लिए भी एक जानकारी जरूरी है कि वो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट में जय गौ माता की जरूर लिखें। दोस्तों विषय पर आगे बढ़ते हैं। विषय क्या है? दो Shivling को लेके। Shivling घर में रखना चाहिए, नहीं रखना चाहिए? तो पहला जवाब तो यह है कि Shivling घर में रखना चाहिए। यदि आप मंदिर डेली नहीं जा सकते हैं, क्योंकि मंदिर घर से अक्सर थोड़ा दूरी पर मिलता है, तो आज इस भाग दौड़ भरी लाइफ में हमारे पास इतना समय नहीं हो पाता है कि हम शिव भगवान के दर्शन मंदिर में जाके कर पाए। तो कुछ लोगों का प्रयास रहता है कि क्यों ना हम भगवान शिव को अपने घर में ही बिठाएं Shivling के रूप में। आप जानते हैं कि भगवान शिव को लिंग के रूप में हमेशा पूजा जाता है। भगवान जो शंकर हैं वो बड़े भोले हैं, बहुत जल्दी प्रसन्न होते हैं, परंतु क्रोध आने पर वो तांडव भी बड़ा जबरदस्त करते हैं। तो इसलिए कोई ऐसी गलती ना करें जिसके कारण वो निराश हो। तो ऐसी कोई गलती ना हो, इसी विषय को लेकर आज ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। दोस्तों Shivling घर में रख लेना चाहिए। अच्छा लगता है कि हमारे अन्नदाता हमें इस संसार में भेजने वाले को हम घर में थोड़ी सी जगह दे पाए, क्योंकि उसने तो हमें इतनी बड़ी ये पृथ्वी, विशाल काय पृथ्वी दे दी है। तो दिल में एक भाव होता है भक्तों के कि हम भगवान को अपने घर में जगह दें। मंदिर में भी दर्शन करना पसंद करते हैं, पर घर में भी कुछ लोग रखना पसंद करते हैं। तो वो संशय में रहते हैं कि किस धातु का Shivling रखे, किसका ना रखें। तो धातुओं में दोस्तों ज्यादातर मैं अक्सर घरों में देखता हूं कि हम लोग पत्थर के Shivling को रख लेते हैं या मिट्टी से बने हुए हैं ब्लैक रंग के जो Shivling है, अक्सर उस Shivling को हम लोग घर में रख लेते हैं। वो नहीं रखना चाहिए।
Shivling केवल कुछ धातुओं का ही घर में रखा जाता है। चांदी, सोने का भी रख सकते हैं, पारे का शिवलिंग भी रख सकते हैं और नंद नर्मदेश्वर, नर्मदा नदी से निकलने वाला हर पत्थर शंकर होता है, तो वो भी बड़ा शुभ प्रभाव देता है। वो Shivling भी हम घर में रख सकते हैं और इसके साथ में स्फटिक का शिवलिंग भी घर में रख सकते हैं। और इसके साथ में एक बड़ी विशेषता है दोस्तों, विशेषता क्या है कि जिस धातु का शिवलिंग हो उसी धातु से बना हुआ तांबे का, सॉरी तांबे का नहीं, जो चांदी का शिवलिंग के ऊपर चांदी की तार से बना हुआ नाग जरूर रखें। जिस धातु का शिवलिंग हो उसी धातु से बना हुआ सर्प भगवान शिवलिंग के साथ में जरूर रखें, क्योंकि बिना नाग के भगवान अधूरे माने जाते हैं। तो इसलिए शिवलिंग के साथ में सर्प को जरूर रखें। एक और चीज ऐड कर सकते हैं, तांबे का शिवलिंग भी रख सकते हैं हम लोग। लेकिन शिवलिंग को रखने के साथ साथ दोस्तों कुछ बड़ी विशेषताएं भी होती हैं जिनमें हमें बड़ा ध्यान रखना चाहिए। पहला तो क्या है कि शिवलिंग के आसपास हमें बड़ी शुद्धता रखनी चाहिए, साफ सुथरा रखना चाहिए। आखिरकार हमारे महादेव हैं और महादेव जहां विराजे तो वहां पर शुद्धता बहुत ज्यादा होनी चाहिए। दूसरा क्या है दोस्तों, शिवलिंग जिस जगह पर रखा जाता है वहां पर पानी की व्यवस्था जरूर होनी चाहिए और हर दिन जो है शिवलिंग को स्नान जरूर कराना चाहिए, क्योंकि जो ऊर्जा शिवलिंग के अंदर से निकलती है आप उसका अनुमान नहीं लगा सकते हैं। ये जो शिवलिंग पर पानी चढ़ाया जाता है, दूध चढ़ाया जाता है, दही चढ़ाया जाता है, ये व्यर्थ नहीं चढ़ाया जाता है। ऐसे नहीं है कि ये जल चढ़ाना और ये सब शुरू कर दिया। इसके पीछे बहुत बड़ा रीजन है कि शिवलिंग के अंदर से ऐसी ये ऊर्जा निकलती है जिसको रोक पाना संभव नहीं होता है। वो पॉजिटिव के साथ साथ वहां के वातावरण को तबाह कर सकती है अगर उसको संतुलित न रखा जाए। और संतुलित किस चीज से रखा जाता है? जल से, दूध से, दही से। तो जो इस तरह की बातें करते हैं कि इतना दूध और इतना Shivling पर चढ़ के बर्बाद किया जाता है, तो ऐसे बर्बाद नहीं किया जाता है। इस सृष्टि को बचाने के लिए ही Shivling पर जल और दूध, दही, घी को, बहुत से ऐसे पदार्थ हैं दोस्तों जो Shivling पर चढ़ाए जाते हैं, तो उनको इसका उत्तर जरूर दें। ये बड़ा लंबा विषय हो जाएगा, तो हम उस ऊर्जा का उल्लेख भी करना चाहें पर वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो आज का जो टॉपिक है हम उसी टॉपिक पर रहते हैं कि Shivling पर डेली जल जरूर चढ़ाएं। ऐसे नहीं है कि आप Shivling को घर में रखते हैं और बाकी जो Shivling है वो घर में क्यों नहीं रखे जाते हैं। जो ऊर्जा चांदी के Shivling से, सोने के Shivling से, स्फटिक के Shivling के या पारे के Shivling से ऊर्जा निकलती है, उनको घरों में नियंत्रण करना बड़ा सरल होता है कि हम अपने पूजा पाठ के माध्यम से, हम भगवान से भक्ति के माध्यम से उस ऊर्जा को नियंत्रित कर सकते हैं। परंतु जो मंदिर में Shivling होता है या मिट्टी का जो Shivling जो पका के बनाया जाता है मिट्टी को, उसके अंदर से निकलने वाली जो ऊर्जा होती है उसको नियंत्रित केवल मंदिर में ही किया जा सकता है, जहां पे अत्यधिक संख्या में भक्तों के द्वारा भगवान पर बहुत ज्यादा मात्रा में जल चढ़ाया जाए, दूध चढ़ाया जाए, दही चढ़ाया जाए। इसलिए घर में केवल इन्हीं धातुओं का Shivling रखा जाता है जो धातु में मैंने आपको विवरण दिया है। तो इसलिए इन धातुओं के अलावा किसी और धातु का Shivling रखने की गलती आप घर में न करें। पॉजिटिव प्रभाव के बदले आपको नेगेटिव देखने पड़ेंगे, क्योंकि उस ऊर्जा को आप नियंत्रित नहीं कर सकते। इसलिए ज्यादातर जो है Shivling वो मंदिर में होता है, क्योंकि वहां पर बहुत ज्यादा संख्या में दोस्तों जल और दूध से भगवान शिव का अभिषेक किया जाता है। अनेकों प्रकार की स्तुति और मंत्रोच्चारण के साथ भगवान शंकर को प्रसन्न करने का और उस ऊर्जा को नियंत्रण करने का हर भक्तों, हर भक्त का प्रयास चलता रहता है। परंतु घर में इतना संभव नहीं होता है कि घर में ज्यादा से ज्यादा दो भक्त होंगे, तीन भक्त होंगे, चार होंगे, लेकिन इतनी संख्या में भक्त घर में नहीं होते हैं। इसलिए घर में केवल इन्हीं धातुओं का Shivling रखें, परंतु इन शिवलिंगों के साथ साथ ऐसे व्यर्थ में ना रख दें कि रख के छोड़ दिया, सिर्फ घर में एक लेके आने की बस एक इच्छा थी वो पूरी हो गई है। ये आपको आपके इस कर्म के बदले कुछ ऐसे परिणाम देगी जिनके लिए आप परेशान हो जाएंगे। तो इसलिए केवल इन धातुओं को ही Shivling को घर में रखें और नित्य भगवान शिव के सामने बैठकर प्रार्थना करें, आराधना करें कि प्रभु मुझे आप अपनी पॉजिटिव ऊर्जा से उत्साहित करिएगा, ऐसी ऊर्जा को मेरे घर में अवतरित मत होने दीजिएगा जिसको रोक पाना संभव ना हो।
तो ये है महाकाल की महिमा। और दोस्तों, घर में रखे Shivling की चल अचल प्रतिष्ठा करवाएं, स्थिर प्रतिष्ठा नहीं करवाएं। स्थिर प्रतिष्ठा क्या होती है कि जहां पर भगवान की कंपलसरी हो जाती है, स्थिर प्रतिष्ठा में जो स्थिर मंत्रों का उच्चारण किया जाता है उससे भगवान का वहां पर स्थिर होना अनिवार्य हो जाता है। और गृहस्थी में ऐसा संभव नहीं होता, क्योंकि कभी कभार हमें घर से बाहर भी जाना पड़ता है दो दो तीन तीन दिन के लिए, तो फिर पूजा पूर्ण न हो, विघ्न पड़े तो उससे प्रभु नारा-, निराश हो जाते हैं, नाराज हो जाते हैं, सॉरी नाराज हो जाते हैं। तो इसलिए चल अचल प्रतिष्ठा करें। चल अचल का मतलब क्या है कि प्रभु जब हम घर में हों तभी आप उपस्थित हो जाएं। वैसे तो ये पूरा संसार ही आपका है, परंतु हम भगवान को जिस भाव से, जिस भक्ति से पूजते हैं, वो उसी ऊर्जा के साथ हमें अपनी कृपा दृष्टि से अनुग्रहित करते हैं। अब आते हैं दोस्तों अंत का जो विषय है, क्या है कि Shivling का साइज कितना होना चाहिए। Shivling का साइज जो है अंगूठे के बराबर होना चाहिए। जो ये हमारा अंगूठा होता है ना, इसके बराबर ही Shivling का साइज होना चाहिए। इससे ज्यादा बड़ा Shivling घर में आपके लिए समस्याएं खड़ी कर देगा, तो छोटा Shivling रखें। नित्य भगवान की भक्ति भी करें, प्रार्थना भी करें। बिना स्तुतियों के घर में Shivling को न रखें, ये आपको पॉजिटिव ऊर्जा के बदले नेगेटिव ऊर्जा से परिपूर्ण कर देगा, क्योंकि भगवान शंकर तमो गुण से सुसज्जित हैं। जैसे विष्णु भगवान सतो गुण से, ब्रह्मा रजोगुण से, तो शमशान घाट के वासी हैं। तो बहुत से ऐसे कारण हैं दोस्तों, अन्य धातुओं के Shivling नहीं रखे जाते हैं। शमशान घाट के वासी हैं तो नेगेटिविटी एनर्जी जो होती है वो नतमस्तक होती है, क्योंकि महाकाल है, महाकाल के सामने आएंगी, नतमस्तक होंगी। तो घर में वो Shivling अगर होगा तो नेगेटिव एनर्जी जब आएंगी तो कहीं ना कहीं आपके जीवन पर उनका ऐसा प्रभाव पड़ सकता है जो आपने न सोचा हो न देखा हो। तो अन्य धातुओं के Shivling जो होते हैं वो केवल मंदिर में ही अच्छे लगते हैं। मिट्टी या पत्थर से बना हुआ नर्मदेश्वर Shivling भी आप घर में रख सकते हैं, बहुत सुंदर प्रभाव है। पारे का Shivling भी एक धातु और है जिसका हम आपको यहाँ पर विवरण नहीं दे सकते हैं, क्योंकि उस धातु के Shivling का जो अक्सर लोग नेगेटिव प्रभाव उठा लेते हैं, तो वो विशेष पूजा के लिए धातु के Shivling का प्रयोग किया जाता है। वो कुंडली के अनुसार ही उस Shivling की पूजा की जाती है, या फिर बड़ी विपत्तियां पड़ने पर उस Shivling के, उस धातु के Shivling की पूजा की जाती है। तो ये थी आप जिन जिन धातुओं के शिवलिंगों के घर में आप पूजा कर सकते हैं। और एक बड़ी मैंने बात देखने को मिली है कि लोग अक्सर घर के बाहर किसी गमले में या फिर तुलसी के पेड़ के नीचे Shivling को रख देते हैं। दोस्तों, Shivling आपके मंदिर में होना चाहिए और मंदिर आपके बेडरूम से दूर होना चाहिए, ये ध्यान रहे। अक्सर बहुत से लोग क्या करते हैं कि मंदिर को अपने जो है बेडरूम में ही स्थापित कर देते हैं, तो वो चीज़ भी गलत है। और भगवान की प्रतिमाओं के सामने एक पर्दा भी जरूर होना चाहिए, क्योंकि वो हमारे पूर्वज हैं, हमारे माता पिता हैं। तो मान सम्मान किससे होता है वो आप समझ सकते हैं कि मैंने क्या बात बोली है। जिनको समझना चाहिए वो समझ गए होंगे। तो भगवान का सम्मान हर तरीके से करे, केवल ये नहीं है कि प्रभु को घर में लाकर स्थापित कर दिया और आप फिर अनादर गलतियां, ऐसी गलतियां करते जाएं कि जिससे वो आप प्रसन्न न होकर अप्रसन्न हो जाएं। माता पिता हैं तो उनको माता पिता के योग्य का सम्मान भी दीजिए, उचित जगह दीजिए, चाहे छोटी सी जगह दीजिए, लेकिन जगह उनको जरूर दीजिएगा। और वो जगह ऐसी होनी चाहिए जहां निकलते बढ़ते आपका जो है नतमत नतमस्तक होते हो, आपका सिर झुकता हो। तो Shivling का घर में रखना आपके लिए बहुत शुभकारी हो सकता है अगर आप इन नियमों के साथ आप Shivling को घर में स्थापित करें। तो कृपया किसी गमले में या पौधे के नीचे Shivling को न रखें। श्रद्धा भाव सम्मान के साथ अच्छी जगह पर आप प्रभु को स्थापित कीजिए और फिर देखिए आप भगवान शंकर का मन विभोर आनंद कि जब वो प्रसन्न हो जाते हैं तो समस्त समस्याओं को निपटा देते हैं। ऐसे हैं महाकाल। ये दुनिया ऐसे नहीं उनको भोलेनाथ कहती है। बोलिए शंकर भगवान की जय। ये थी प्रभु की महिमा, आप इसका पालन कीजिएगा और इस तरीके से Shivling को स्थापित कीजिएगा, फिर देखिएगा प्रभु के लीला। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। आपको जानकारी कैसी लगी है कमेंट में जरूर बताइएगा और जय गौ माता की जरूर लिखिएगा। और यदि आप किसी विषय पर किसी विषय को जानते हैं या जानना चाहते हैं कमेंट में जरूर बताएं। कोशिश करेंगे कि हम उस विषय की संपूर्ण जानकारी आप तक शोध के साथ लेके आएं, शोध करके फिर आप तक लेके आएं, स्टिक जानकारी आप तक पहुंचा पाएं। और एक अंत पे एक छोटी सी प्रार्थना और, गरीबों की जरूरतमंदों की मदद करिएगा। बेजुबान पशु पक्षी दोस्तों भूखे हैं तो अन्न दीजिएगा, प्यासे हैं तो जल दीजिएगा, और बीमार हैं दर्द में हैं तो मरहम दीजिएगा। इनको गले से लगाइएगा, इनकी मदद जरूर कीजिएगा, क्योंकि इससे बड़ा कोई पूजा पाठ धरती पे नहीं हो सकता है। जरूरतमंद की मदद करना है, ये भी एक पूजा पाठ ही है, ये भी एक जाप है, ये भी एक यज्ञ है, ये भी एक दान के समान है। तो ये कर्म जरूर करिएगा। और आज के लिए इतना ही। फिर किसी नए विषय पर इंटरेस्टिंग विषय को लेकर आप लोगों के समक्ष आने का प्रयास रहेगा। तब तक के लिए खुश रहिएगा और मुस्कुराते रहिएगा, क्योंकि आपकी मुस्कान हजारों को खुशी दे सकती है। इसी के साथ जय गौ माता की, जय भारत माता की।